अगर आप भी बहुत सारे cloud स्टोरेज यूज़ करते हो और अपनी फाइल्स को अलग अलग cloud स्टोरेज पर रखते हो तो इससे आपको ज़रूर दिक्कत होती होगी। आपको पता नहीं चल पाता होगा कि आपकी कौन सी फाइल किस cloud पर रखी गई है। जैसे कि मेरे पास सिर्फ और सिर्फ दो ही Google Drive के अकाउंट हैं, फिर भी मैं भूल जाता हूं कि मैंने अपनी कौन सी फाइल किस अकाउंट पर रखी है। तो अगर आप भी अपनी बहुत सारी फाइलों को अलग अलग cloud पे रखते हो, जैसे कि Dropbox, Google Drive, MediaFire, OneDrive वगैरह, तो आपको पता होगा कि multcloud एक ऐसी वेबसाइट है जहां आप अपने सारे cloud स्टोरेज को एक ही साथ यूज कर सकते हो, सिर्फ और सिर्फ एक क्लिक में। नोट, इसके बारे में आपके मन में जितने भी सवाल होंगे सबका जवाब इसी वीडियो में दिया जाएगा, तो वीडियो को पूरा देखिएगा। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले हम multcloud के फ्यूचर के बारे में बात कर लेते हैं। यहाँ पे आप multcloud वेबसाइट जैसे ही ओपन करेंगे, फ्यूचर का एक ऑप्शन है, इस पे क्लिक करना है और यहाँ पे जितने भी इसके फीचर है सारे के सारे आपको दिख जाएंगे। सबसे पहली खास इसकी बात यह है कि आप अपने सभी cloud को एक साथ इस्तेमाल कर सकते हो, जितने भी आपके क्लाउड्स हैं, जैसे Google Drive, MediaFire, Box, OneDrive, ये सारे। और दूसरा इसका बेनिफिट ये है कि आप अपने एक cloud से दूसरे cloud पे कोई भी डाटा transfer कर सकते हो बिना उसके डाउनलोड किए, बिल्कुल इजी वे में। आप यहाँ से अपनी फाइल को साइंस भी कर सकते हो एक अकाउंट से दूसरे अकाउंट में। साथ ही साथ आप अपने बैकअप को शेड्यूल भी कर सकते हैं। ये बिल्कुल फ्री है, इसका आपको कोई भी चार्ज नहीं देना है, लेकिन लिमिटेड है, यानी सिर्फ और सिर्फ पाँच जीबी ही आपको फ्री मिलेगा। एक और ही बहुत बेहतरीन इसका फीचर ये है कि अगर आप अपनी कोई फाइल एक अकाउंट से दूसरे अकाउंट पे transfer कर रहे हैं तो आपको बैठ के वेट नहीं करना है, न तो आपको अपना ब्राउज़र ओपन रखने की ज़रूरत है। आप चाहें तो अपना ब्राउज़र क्लोज कर दीजिए और कोई दूसरा भी काम करिए, आपका काम बैकग्राउंड में होता रहेगा। यहाँ तक कि अगर आप अपना पीसी भी बंद कर देते हैं तो भी कोई दिक्कत नहीं होगी। साथ ही साथ अगर आपके साथ काम करने वाले कई लोग हैं तो आप इसमें सब अकाउंट मैनेजर बना सकते हैं और अपना अकाउंट का एक्सेस दूसरे को भी दे सकते हैं। और आपको multcloud का गूगल क्रोम एक्सटेंशन भी मिल जाएगा जो कि आपके काफी काम आने वाला है। इसमें आपको तीस से भी ज्यादा cloud स्टोरेज के ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे, जैसा कि सब कुछ यहाँ पे दिया हुआ है, MediaFire, Flickr, QB, and Amazon S three, ownCloud, My S Q L, Dropbox, Google Drive, सारे के सारे यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएंगे। और थोड़ा सा आप नीचे आएंगे तो यहाँ पे लिखा हुआ है सिक्योरिटी गारंटी। इस वेबसाइट के हिसाब से यहाँ पे आपको पूरी सिक्योरिटी दी जाएगी। आपका कोई भी डेटा ये लोग सेव नहीं करेंगे, या पासवर्ड हो या फिर कोई फाइल हो। अगर आप cloud स्टोरेज यूज करते हैं तो हो सकता है आप मार्केटिंग करते हो या फिर एनिमेशन वगैरह का काम करते हो या फिर आप हो सकता है फ्रीलांसिंग या ग्राफिक डिजाइनिंग करते हो, चाहे आप कुछ भी करते हो, आप स्किल शेयर से फ्री में कोर्स देख करके अपनी स्किल को और भी ज्यादा इंप्रूव कर सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, वहां पे जाइए और तुरंत साइन अप करके आप फ्री में तीस दिन तक कोई भी कोर्स देख सकते हैं। तीस दिन बहुत है आपको सीखने के लिए, so don't wait, join today, link in description. तो जैसा कि आपने इसके सारे फीचर के बारे में जान लिया, अब चलिए बात करते हैं कि इस पे अकाउंट कैसे बनाएं। इस पे अकाउंट बनाना बहुत ही आसान है। आप वेबसाइट को ओपन करेंगे और यहाँ पे आएंगे तो देखिए लिखा हुआ है साइन अप फ्री, इस पे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको अपना ईमेल आईडी डालना है और उसके बाद इसके नीचे आपको अपना पासवर्ड बनाना है, न्यू पासवर्ड। आपको अपने ईमेल आईडी का पासवर्ड यहाँ नहीं डालना है। ऊपर आपको अपना ईमेल आईडी डालना है और नीचे यहाँ पे इस वेबसाइट के लिए एक अलग से न्यू पासवर्ड बनाना है। उसके बाद आपको क्रिएट अकाउंट पे क्लिक कर देना है। आपका अकाउंट यहाँ पे बन जाएगा। अकाउंट बनने के बाद आप तुरंत इस वेबसाइट में लॉगिन हो जाएंगे और यहाँ पे आपको दिखेगा ऐड cloud का एक ऑप्शन। आप नेक्स्ट करके और भी चीजें इसके बारे में जान सकते हैं। नेक्स्ट कर दीजिए, फिर उसके बाद गॉट it पे क्लिक कर दीजिए। अब आप यहाँ पे देखिए बहुत सारे आपको cloud देखने को मिल जाएंगे। Google Drive, OneDrive, Dropbox, Mega, Google Photo, F T P Box, PC cloud, Flickr, HiDrive, Yandex, MediaFire और भी बहुत सारे हैं। नीचे आप करेंगे यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा Wasabi, Amazon S three, on cloud. तो इन सब अकाउंट को आपको यहाँ पे एसेस देना पड़ेगा। उस अब जैसे आपको अपना Google Drive इसमें ऐड करना है तो आप Google Drive पे क्लिक करेंगे और अपने Google Drive को यहाँ से लॉगिन कर लेंगे। जैसे ही लॉगिन करेंगे यहाँ पे उसका एसेस आ जाएगा। इसी तरीके से OneDrive, Dropbox, जो भी आपको लॉगिन करना है सबको एक बार लॉगिन कर देंगे और सारा का सारा एसेस सिर्फ और सिर्फ multcloud पे आ जाएगा। तो सबको आपको अलग-अलग ओपन नहीं करना पड़ेगा, आप सबको यहीं से यूज़ कर सकते हैं। और ऊपर आप यहाँ पे देख सकते हैं cloud transfer, आप transfer वगैरह कर सकते हैं, टीम transfer कर सकते हैं, डाउनलोड कर सकते हैं, बैकअप बना सकते हैं, सारी चीज़ें। फाइल को शेयर करना चाहे तो यहाँ से शेयर भी कर सकते हैं। और आपका जो डाटा लिमिट है वो पाँच जी बी ही है फ्री में, तो पाँच जी बी आप टेस्ट कर सकते हैं। उसके बाद अगर आपको अच्छा लगता है तो यहाँ से आप अपग्रेड भी कर सकते हैं। अब चलिए इसके कुछ खास सवालों के बारे में बात करते हैं। सबसे पहला सवाल, why use multcloud, कि हम multcloud को यूज क्यों करें अपना टाइम बचाने के लिए। क्योंकि अगर आपके पास बहुत सारे cloud अकाउंट हैं तो आप सब पे सबको अलग-अलग ओपन करेंगे और सब में फाइल रखेंगे तो आपका काफ़ी टाइम जाएगा। लेकिन यहाँ पे सारे cloud को आप एक ही साथ इस्तेमाल कर सकते हैं। दूसरा और सबसे बेस्ट सवाल है, is multcloud trustworthy, कि क्या आप इस पे भरोसा कर सकते हैं। तो इस सवाल का जवाब तो यही है कि आपने इनकी वेबसाइट पे खुद ही पढ़ लिया कि पूरी सिक्योरिटी है यहाँ पे, आपका सारा डाटा ये लोग कहीं भी लीक नहीं करेंगे, चाहे वो पासवर्ड हो या आपका फाइल हो, कुछ भी ये लीक नहीं करेंगे, उसकी सिक्योरिटी ये लोग दे रहे हैं। लेकिन फिर भी ये एक cloud बेस्ड सर्विस है तो कभी ना कभी हैक भी हो सकता है, हैक होने के इसके चांसेस जरूर हैं। तो फिर ये आप पे डिपेंड करता है कि आप इसको किस तरीके से यूज करते हैं। और दूसरी चीज, अगर ये सिक्योरिटी सही इसका नहीं होता तो इसको लोग यूज नहीं करते। तो मैं आपको दिखा दूं कि इसको वन मिलियन से ज्यादा लोग मंथली यूज करते हैं, यानी कि ये भरोसे के लायक है। तो यहाँ पे हम एक बार इसके यूजर को चेक करेंगे। सिमिलर वेब से हम इसके यूजर को चेक करते हैं तो हमें दिखता है कि वन मिलियन से भी ज़्यादा लोग इस पे एक्टिव हैं एक महीने के अंदर। तो अगर ये सिक्योर नहीं होता तो इतने लोग इस पे एक्टिव नहीं रहते। अब एक सवाल ये भी है कि ये किसकी कंपनी है, यानी इसका मालिक कौन है। तो इसके मालिक का नाम है गाय लेवी। उसके बाद एक और सवाल है कि इसका डिसएडवांटेज क्या है, यानी इसके इस्तेमाल करने से नुकसान क्या हो सकता है।
तो सबसे बड़ी चीज़ ये है कि आपका सारा अकाउंट एक ही वेबसाइट पे है, यानी अगर आपका एक ईमेल आईडी हैक हो गया तो आपके जितने भी अकाउंट होंगे सारे के सारे हैक हो सकते हैं। अब एक और सवाल कि क्या इसका कोई ऐप है मोबाइल में यूज़ करने के लिए, तो शायद नहीं है। और अगर आपने अपना अकाउंट इस पे बना लिया और कोई फाइल आप डाल दिए हैं और आपने दूसरे cloud स्टोरेज को आपने इस पे लिंक कर दिया है, तो क्या उसे आप हटा सकते हैं? जी बिल्कुल, उसे आप हटा सकते हैं। यहाँ तक कि अगर आपने कोई फाइल भी यहाँ पे रखी है उसको भी डिलीट करना चाहते हैं तो वो भी आप डिलीट कर सकते हैं। अगर इन सारे सवालों के अलावा भी आपके मन में कोई और सवाल है तो आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। और अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है तो लाइक कर दें, चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें।